हेलो आल, वेलकम तो लॉग स्कोल, आज के इस लेक्चर में हम करेंगे इंपोर्टेंट mcqs यह आपके प्रीवियस यह क्वेश्चन पेपर से मैंने लिए एनल्यू वाले एक्जाम से ठीक है जी तो हम चलते हैं फिर्स्ट इसके साथ जो वीडियो के आपके टेलिग्राम चैनल पे इसका आपको दूसरा पीडिया वर्जन या फिर आपको डॉक्स वर्जन मिल जाएगा अब आपका क्या होंवक है आपने टाइमर लगा के यह देखना है कि आप इसमें बहुत सारे पैराग्राफ्स होंगे आज हम 10 questions करेंगे में मेरा मोटिफ क्या है सो देट आप जब पैसेज बड़ो आपकी अनलीजिस पार कैसे उसको समझते कितने टाइम में हो आपने वो चैक कर लेंगे तो जो आपको मिलेगा इसका दूसरा फॉर्म में डॉक्स फॉर्म में तो आप क्या होंवक है आपने उसमें इसको देखना है कितने टाइम में इसको सॉल्व कर रहे हो ठीक है जी तो चलते हैं पहले question पहला question क्या कह रहा है competence to contract is essential for an agreement to be considered a contract देखो अब आपके exam में पैसे जाएंगी ठीक है आपने उसको line by line समझना है ठीक है line by line समझोंगे तभी आप next line को समझ पाओगे अगर आपने सोचा पहले paragraph पढ़ती हूं या पढ़ता हूं फिर में इसको समझूंगा तो आपका और time consume होगा ठीक है तो line by line पढ़िये जी पहला point यहीं बता रहा है कि competence to contract क्या है यह बहुत ही important point है essential agreement है एक essential part है एक agreement का contract बनने के लिए ठीक है हमने जब capacity to contract कर रहा था वही होता है competence to contract कि कौन-कौन जो है competent enough है to enter into a contract ठीक है अब हम चलते हैं इसका next line पे competence to contract any person who is of the age of majority according to the applicable law and is of sound mind and is not disqualified from contracting by any applicable law जब हमने capacity to contract में parties परी थी कि कौन सी parties are capable for entering into a contract तो हमने उसमें minor sound mind unsound mind जो नहीं enter कर सकती वो कौन थी minor था unsound mind का और वो person जो disqualified by law है तो उन्होंने भी यही बात बोली हुई है पहला उन्होंने यह बोला है कि जो person जिसने majority age acquire कर ली हो दूसरा point उन्होंने कौन सा बोला है कि जो sound mind का हो तीसरा क्या बोला है जिसको disqualification नाम मिली हो from contracting by any applicable law ठीक है अब इन्होंने यहाँ principle में आपको age of majority जो है वो सुझा दी है कि age of majority है वो क्या कह रही है वो यह कह रही है every person shall attain the age of majority on their completing 18 years of age and not before ठीक है अब facts पर चलते हैं कि आपका जो question है क्या कह रहा है आपका question कह रहा है z sought to purchase a property belonging to k अब z और k में contract होगा अब k यहाँ पे जो है वो minor है okay two days before k completed 18 years तो इन्होर में आपस में z sought to purchase a property which belong to k k who is a minor ठीक है उसके भी बात ही चल रही है दो दिन पहले जब k 18 years का हो जाएगा k really liked the z's offer and six months later they entered into a contract for sale of the property to z was k competent to contract अब इस question में आप समझेगा इन्होर में की से रहा पहले बात चीज़ चल रही थी इनका contract कब बना after six months ओके और उसे दो दिन बाद ही एठारा साल का हो जाना था उसके पीछे में बाद इनका contract बना तो अफकोस ही बात है facts ही पता चल रहा है जो के है उसने जब contract बना उसने age of majority जो थी वो हासिल कर ली थी he was no more a minor ठीके जी अगर हाँ दो दिन पहले करते तब हमने कहना था कि वो minor है अब इनका contract हुआ कब है इनका contract तब हुआ है जब वो after six months two days रहते थे 18 years का होने के लिए और after six months उसने जो है वो contract करा है तो but of course जी बात है जो इसका contract है वो यहाँ पे valid माना जाएगा अब चलते हैं हम question के उपर question क्या कह रहा है K was not competent to contract because he was influenced by the even K was minor यह बिलकुल गलत बात है ना ही वो कोई influence में आया है और contract उनका हुआ ही after six months है K is competent to contract because he had been into the contract after completing the 18 years of age absolutely right K was not competent to contract because he had approached him यह वाला जो point है यह invalid है देखो competent to contract तो होता ना होता जब वो minor था तब contract हो जाता next question आपका क्या कह रहा है acceptance must be communicated to the offerer to constitute a binding contract अभी आपने जो acceptance करी है जितनी देर तक वो offerer को पता ही जलेगी तो हम कैसे माल लेंगे कि आपका contract जो है binding है contract हो गया है आपने mere intention है आपकी आगे क्या लिखा हुआ है mere intention to accept without communication does not lead to a contract so you just have the mere intention to accept it but there has been no communication between the parties then it will not lead to a valid contract okay let us see the facts J wanted to purchase her uncle T's television अभ यहाँ पे देखो J और T के बीच में contract होना है okay J wrote a letter to T indicating that she wished to purchase his television for 5000 T was pleased with J's offer and decided to call J to accept the offer अब देखिए J ने बोला offer दिया T को कि मुझे आपका television बहुत पसंद है I want to buy for 5000 T was pleased with J's offer and decided to call J to accept the offer T called twice but J did not pick her phone अब J ने इतना phone करा T ने J को बहुत phone करा पर J ने phone ही नहीं pick करा okay the next day T found a buyer for the television for 6000 and sold the television to his buyer J is alleging breach of contract अब यहां तक समझे यहां पर क्या आपकी की गलती हुई है J की हुई है उसने phone pick नहीं करा next day उसने कर दिया तो J is alleging यह ओ अलेज कर रही है which is not true because उसने effort करा था communication करने का but हुआ नहीं okay by J's fault only okay so let us see the options J will be successful because even though contract was binding T founder यहां पर यह बात गलत contract was not at all binding offer हुआ था acceptance होनी रहती थी उसकी उस वो call कर रहे थी उसने call उठाई नहीं so here यह तो यहीं पर ही गलत हो गया J will be successful because T's action of calling J is equivalent to communication no not at all यह कैसे हम presume कर लें क्या पता वो मना कर रहा हूँ call करने के लिए ठीक है तो यह presumption जो है यहां पर नहीं चलेगी that is why this option is also wrong now J will be successful because I was happy with J's offer because here T आएगा because T was happy with J's offer and had intended to accept देखो again again this is these two options are based on presumption कि J will be successful because T was happy and all this thing for call जप ठानी पाई तो how can we presume these things okay let us see the now last option J will be unsuccessful since T's acceptance have not been communicated to constitute a binding contract आपके question में भी लाइन लिखिए थी okay so here D will be your right answer yes अब चलते हैं हम next question पे in relation to the law of contracts in instances where both parties to an agreement are under a mistake about a matter of fact essential to the agreement agreement is void आपको याद रखना है जब आपकी misrepresentation होती है दब आपके contract जो है avoidable हो जाते हैं आप mistake में वह वाइड बन जाते सिर्फ जो आपके unilateral contracts होते है mistake में आपको कल वाले जो लेक्टर था उसमें मैंने बताया था लास्ट मेरा में लास्ट मेनने एम सीक्व लेक्टर बताया था उसमें वैने बताया था उसमें प्रॉड ने कॉन से होते हैं आपकी unilateral contracts होते हैं अगर उसमें प्रिका तो मुंबई अब L और M में कोई बात हुई है याज रखना है However, two days before the agreement was reached the ship carrying the grains met with an accident and all the goods were lost L's agent had informed L about this अब L को इस बारे में पता था that the accident has happened Is the agreement void because of mistake as to matter of act अब इसमें देखिए आप इस question को समझें आपको लग रहा है कहीं mistake होई है Because L के agent ने L को inform कर दिया है उसके बारे ठीक है तो अब हम चलते हैं पर इसके options देखते हैं options क्या कहता है Yes, since both parties committed a mistake by entering into a contract देखिए जी L और M में जो contract हुआ है वो अफ्रिका से Mumbai a consignment आनी थी उसमें उनका समान आना था अब two days before the agreement was reached two days Mumbai पहुँचने से पहले तब हुआ है वो काम तो contract इनसे कोई लेना देना है नहीं because कोई mistake हुए नहीं क्योंकि वो contract enter करने के बाद हुई है इसमें कुछ disonant intentions है दिखी नहीं है question में ना करी लिखा हुआ है no since l was aware ये लिखा हुआ है कि l was aware that the goods were lost चीक है question क्या आपका कह रहा था is the agreement void तो हम क्या कहेंगे agreement is not void because l was aware that the goods were lost mistake हुई नहीं है कोई तो void कैसे आपका agreement हो जाएगा okay so here c will be your right answer let us see yes c is your right answer अब चलते हैं हम फूर्थ question पे फूर्थ question जो है आपका कह रहा है both parties to a contract are discharged from their respective outstanding obligations in situations where a super winning event significantly changes the nature of contraceptual contractual rights and obligations from what the parties could have reasonably contemplated at the time of executing the contract the super winning event must not be the result of default by either party nor should the contract make a provision for it ये जो आपका point है इसको हम कहते हैं doctrine of frustration जब कुछ ऐसी problem हो जाए जब कोई impossible act हो जाए ठीक है तब अब हम पहले इसके facts पढ़ते हैं क्या है अब इसमें आपको कुछ नहीं है याने principle में आपको यही समझाया हुआ है both parties to a contract are discharged they are discharged from their respective obligations in situations where super winning event significantly changes the nature of the contractual rights कुछ ऐसी event हो गई जिससे आपके contractual rights से जो उनकी nature ही change हो गई है okay from what the parties could have reasonably contemplated at the time of executing the contract okay the super winning event जो हो कह रहे है वो parties के default पे नहीं होना चाहिए nor should the contract make a provision for it okay facts समझे in the city of Votoria which is highly suspectable to public health crisis S a supplier of raw food products enter into a contract with H of S or H may contract hoga a restaurant owner for two years whereby S would supply certain raw products to H at pre determined prices their agreement also provided that in case of interruption of operations of H on account of epidemics pandemics or any other public health crisis the contract will be suspended till the crisis is declared to be over by the government and thereafter pending contractual obligations shall resume यह तो आपको समझ लग गया यह क्या कह रहा है अब देखिए कहते हैं सीटी है वो टोरिया करके जो की highly suspectable है to public price ठीक है एस है वो supplier of raw food products है वो H जो restaurant owner है उसके साथ contract में आ गया है for two years एस उनको raw products supply करेंगे ठीक है उनकी agreement में यह पॉइंटर है जो लिख दिया है in case of interruption अगर कोई operation की interruption होती है कोई epidemics हो जाते हैं या कुछ pandemic हो जाता है तो उस case में या फिर कोई public health crisis हो जाते हैं विकोज वो टोरिया में नहीं क्या लिखा हुआ है that is highly suspectable to public health crisis तो उस case में जितनी देता क्राइस है उतनी देता contract suspended रहेगा और उसके बाद जो है वो pending जो उसकी contractual obligations है जब ठीक हो जाएगा तब रूस्यूम कर जाएंगी ठीक है three months were left on the contract when there was highly contagious fire outbreak in the city which caused restaurant owners including H to suspend operations once the outbreak was declared to be over six months later H refused to purchase the raw materials Thomas arguing that he was discharged from the obligations under the contract अब देखिए इन्होंने पहले यहां बात करें थी कि जब रिजूम करेंगी अब यहां पे रिजूम करने से है एच ने जो है मना कर दिया है ठीक है अब हम चलते हैं इसके question peaks का question क्या कहता है इसका question हम देखते हैं इसके options H is discharged from his virus obligations because the outbreak was a super winning event which changed the nature of the contractual अब देखिए यह आपका गलत है because outbreak was not at all a super winning event because अब का महां पे लिखा हुआ था कि जो वो टोरिया city है that is more suspectable to have that human public health crisis okay H is not discharged from his obligations because the contract contained a provision dealing with outbreaks further the parties could have reasonably contemplated the occurrence of the outbreak अब देखिए इनके contract में वो बात लिखी गई थी कि ऐसे को प्रॉब्लम होगी तो हम दुबारा रिजूम कर लेंगे तो इन तो इस option is the right one अब देखिए H is not discharged from his obligations because the contract had ended by the time they coped here two months was still there so that is why this option is wrong H is discharged from obligations because outbreak is likely to have affected his business band ये भी गलत है so here B is the right option में आपको question में भी समझाया था कि उनके वो उसमें लिखा हुआ था बट ये पॉइंटर जिन्होंने डाला था contract में बट end में रोने रिजूम करने से इसको मना करते है ओके समझ लग गया आपको अब चलते हैं हम क्या कहा है इन्होंने कि जो uncertain agreements है वो वाइड है विच इस नॉट सर्टन और capable और जिनकी capability है कि वो सर्टन बन सकते हैं अगर उनको भी अप सर्टन नहीं बनाओगे तो वो वाइड हो जाएंगे सर्टन क्या होता है अगर आपकी जो consideration है आपने कोई चीज लेनी है देनी है जो भी आपका लें दिन है उसकी जो amount है आप सर्टन नहीं रख रहे हैं ठीक है कभी कुछ कह रहे हो कभी कुछ कह रहे हो agreement के दुरान तो यहां पर यह बात होती है that it should have a certain value so that other person can enter into the contract okay let us see the facts Ilanayak wants to buy a motorbike to reduce her waiting time for the daily commute to work she can pay up to rupees 35,000 for a second-hand motorbike Dev Patnayak agrees to sell his recently purchased Honda motorbike to Ilan for 31,000 or 30,000 अब देखियो और आगया here the amount which they've had quoted is not certain it is uncertain he is not saying a come out when he will say one amount and that will be considered to be the certain amount for that particular bike okay now let us see the options this is the valid agreement since Ilan can pay the full Kila chahe 35,000 पे कर सकती है but this will not constitute a valid until unless his amount is certain आपकी question में जब सर्टेन की बात करी हुई है you have to answer the question according to that okay so this will be considered the wrong answer this agreement is void for uncertainty since there is nothing to show which of the two prices was finally agreed exactly the amount is not shown that there is a certain amount for which Ilan can buy okay this agreement is voidable ये भी नहीं है agreement is valid as there is an offer from Dev Dev से यहां पे कोई उपकी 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 नहीं है okay so this was also not the right option here B is your right answer let us see yes B is your right answer अब एग्रिमेंट बही बात करी हुई है इसके facts बदल गए है Ilanayak wants to buy a motorbike to reduce her waiting time for daily commute to work she can pay up to 35,000 for a second-hand motorbike Dev and Ilan अब यहां पे agree हो गए है then Ilan will initially pay a sum of Rs.31,000 for the motorbike and if the mileage given by the motorbike exceeds 60 km per litre on an average for 5 months following the sale then Ilanay will pay an additional sum of 3,000 is this a valid agreement or not अब देखे जी 31,000 के इनके deal हुई है अब इन्होंने क्या कहा है कि वो देखेगी कि इतनी mileage है for 5 months for 5 months now she will calculate the mileage यह 60 km per hour कि वो है कि नहीं है ठीके, per litre, sorry here ओके, this is not important for you you just have to understand the concept of her right फिर वो कहती है कि जब इतनी 5 months के बाद अगर 60 mileage उसकी आ गई then she will pay 3000 extra is this a valid agreement यह है valid agreement ठीके, आप इसको इसको यह भी कह सकते हो it can be one form of executory also because अगर वो आ गया पर उसके लिए तो हमें दोनों parties they are binding to pay but यहाँ पर ऐसेच कुछ ने it can be a form of contingent contract you can say that अगर यह condition fulfill हो गई then she will pay 3000 rupees extra otherwise इतना तो उसने उसमानी गई यह देने के लिए so yes it can be it will be considered as a valid agreement so let us see the options this is an invaluable since Eli is not paying the entire price no no not at all she is paying one amount but there is a condition if the bike will show 60 km per litre after 5 months she will pay Dev 3000 more okay this is a valid agreement as the price of the motorbike is capable of being made certain yes यह certain की बात हुई तो certain वाला point आपको देखना ही पड़ेगा okay this is a valid agreement as Eli had already paid 31,000 rupees which was accepted by Dev देखो अब आपके पास दो ऐसे options आगाई है जिसमें आप confused हो जाओगे कि यह सही है कि यह सही है कि यह सही है दो काफी दोनों similar है ठीक है accepted by Dev की वैसे तो उसमें कोई बात लिखी नहीं हुई बट still it is implied बट हमने क्या चूज करना है अपना best option चूज करना अब देखो आपके question में बात करी हुई थी certainty की आपके option में जब अकर certain भी आ रहा है तो आप वो पिक करियेगा ओके रादर देन picking the C option, पिक the option B ओके for a more appropriate answer this is an invalid agreement since Dev and Eela can disagree if the motorbike was actually able to give mileage this point is not at all correct because invalid नहीं है contract is valid because he was able capable of giving a certain amount to her उसके बाद रहने condition लगा है गर वो फुल्फील होगी शीकल पे 3000 more so यहाँ पे एक amount तो certain है दूसरी तो conditional है okay so यह point आपका इससे लिए valid है because यहाँ पे certainty की बात हो रही है okay जी let us see the answer B is your right answer yes now let us see the next question next question आपका क्या कह रहा है damages consequent to a breach of contract seek to compensate the innocent party for the loss suffered by it so that the innocent party is put in the same situation with respect to damages so far as money can do it as if the contract had been performed अब देखे अब यहाँ पे damages की बात करी हुह है अब ब्रीज ओफ कॉंट्रेक्ट ठीक है so that with respect to damages so far money can do it as if the contract happened जब हमने इसकी ब्रीज ओफ कॉंट्रेक्ट के आगे पढ़े थे damages, injunctions, specific performance of the contract हमने इस तारे points अच्छे से पढ़े थे ठीक है तो damages की इसमें प्रिंसिपल में आपके damages की बात हो रही है facts पे चलते हैं A agrees to sell A agrees to sell 30 kgs of strawberries to B knowing that B uses the strawberries to run his juice center B's juice center is located Australia Jones College of Delhi University and is very popular with the students A supplies sub-standard quality of strawberries to B however, B is able to use all the strawberries for his juice center none of the customers of B are able to make out the difference or complain about the juice or for that matter face any issue after drinking the juice A B.A. point subject A और B में contract हुआ अब A ने क्या करा A ने supply कर दी उसको sub-standard strawberries but आगे का लिखा है कि उसके जो B के एक भी customer ने उसको complain नहीं करा okay क्योंकि किसी को कुछ difference पता नहीं चला and none of them complained about it ना ही उसको कोई issues face करने पड़े ठीक है अब बात कर रहे है can B recover damages from A अब देखिए A ने उसको sub-standard quality of strawberries तो दे दी थी ठीक है B is able to use all the strawberries कोई complaint भी नहीं आई तो वो क्या damages recover करेगा अगर यहाँ पही कोई complaint आती उसको कोई suffer होता बिजनस में loss हो जाता उन sub-standard quality of strawberries की वज़े से तब वो अपने damages जो है claim कर सकता था यहाँ भी उसको कुछ नुकसान ही नहीं हुआ अब हम चलते हैं इसके options के उपर A is liable to compensate B for supplying sub-standard quality of strawberries अब देखिए A तो liable होता अगर वो उसके बारे में complaint करता या उसको कोई complaint आती या कोई issue रेज होता So that is why this option is not correct A is not liable to compensate B Since B suffers no monetary loss हमने damages में क्या पड़ा था कि it help you कि अगर contract fulfill हो जाता या जो भी होता आपकी जो damages होई है वो recover हो जाएंगे अगर उसको कोई damage होता चीक है कुछ loss of customers होती Then he was liable to compensate B for the same अब कोई damage ही नहीं हुआ Okay A is not liable to compensate B because the contract did not prevent A from supplying sub-standard quality of strawberries देखिए Contract did not prevent ये वाली बात ठीक नहीं है कुछ ऐसे prevention की बात नहीं हुई थी वैसे भी हम damages की बात कर रहे हैं तो B is more appropriate answer और नहीं ये जो कह रहे हैं कि contract नहीं हुआ था कि sub-standard quality देने का हुआ था नहीं हुआ था In this question that is immaterial That is why we have to stuck off this answer also A is not liable to compensate since none of the customers of B have proceeded against A for supplying bad quality देखे अगें This is not the more appropriate answer Okay हमें customer आया नहीं आया अपको बस ये बात देखने हैं कि उसको no monetary loss हुआ है That is why A is not liable to compensate B यहां पर third party का law damages देखने में इतना रोल नहीं है जितना इस बात का रोल है कि उसने को monetary loss हो नहीं देखा So here B is the more appropriate answer So we will choose B as our option B is your right answer Okay Let us see the next question देखो full-fledged passage आरका है आपके NLU 2021 के ये सारे questions है 10 questions आरके थे आपके contract के उसने Okay Principle 1 क्या कह रहा है Misrepresentation arises when a person makes a false statement of fact to another which induces other party to enter into contract resulting in the loss to other party Misrepresentation की बात हो रखी है When consent to an agreement is caused by misrepresentation, the agreement is contract is void at the option of the party whose consent was so caused Okay Facts पढ़िये जी It was Kritika's mother's 50th birthday On 9th February 50th birthday on 9th February Kritika decided to organize a lavish celebration to celebrate the event Kritika's mother used to play the piano before her marriage However, after Kritika was won, she was unable to take out time to pursue her interest in playing the instrument Kritika learnt about this from her maternal grandmother A few days before her mother's birthday She decided to give her mother a piano on her 50th birthday She visited Himanshu's piano store for this purpose Himanshu showed Kritika all the pianos available at his store and explained the features of each model Kritika had no prior knowledge of pianos and hence relied upon Himanshu's opinion She saw a vintage piano and was immediately drawn towards it Being a shrewd businessman, Himanshu saw an opportunity to sell the piano and said They don't make them like this anymore It's got a fine tone and it's really cheap at Rs. 50,000 Kritika purchased the piano and gifted the same to her mother However, when her mother started playing it, she immediately realized that this piano was of an inferior quality and that the tone was not proper Kritika and her mother approached Himanshu and asked him to either replace the piano or refund the money Himanshu refused to do either What would be the strongest argument that Himanshu could make? Let us see Let us see Himanshu is not liable to do either Because it is only Kritika's mother's subjective opinion that the piano was inferior and that the tone was not proper Let us see If any shade of moment, we call a point that he is not liable as possible If we ask her about the critical opinion about the Michalas That the point is not the right to apply the truth Okay? Now, let us tell the question that Himanshu's opinion Why is he not liable? Now, let us ask the question एकि क्रितिका के पास कोई प्राइर नौलेज नहीं है और वो क्या कर रही है रिलाई कर रही है इमाइशो को opinion के उपर शी सो विंटेज प्यानो पुराना प्यानो देखा एंड शी वाज इम्मीडेटली द्रॉन तोवर्ड इट ठीक है अब यहाँ पी हिमाउचु ने चलाकी मारी अब इस केस में यह समझे अब इस केस में यह समझे अब वट वुट बुट बनते बहुत अच्छी टून है और बहुत ही चीप है यह 50,000 का है अब आप इस केस में यह समझे अब वट वुट बिदा स्ट्रॉंगेस अर्गुमेंट रिमाउचु कुड में अब इस को कोई फॉस बोला ही नहीं है फॉस पॉस पॉस रिप्रेजंटेशन कुछ भी नहीं करी है तो अपका पहला अपीनियन था कि इस ऑनी कृतिका अज मदर सब्जेक्टिव पीनियन एड़ प्यानों वाज इंफिर यह बात स्ट्रॉंग नहीं होगी यह बताने के लि पिर पॉरली बेस और मशू नौ लॉट इस अज़सर गोज़ें था इंपर आप यह बोला हूँ तो फॉस पहले ही यह बोला हुआ है तो अगर ये point हम डालेंगे ये इट विल नॉट बी अगुट argument, we have to find a strongest argument, okay, to say that Himanshu is not liable ओके, next पढ़ते हैं Himanshu is not liable to do either because he only gave kritika his opinion and did not make any false statement or fact अब आप एक भड़िया lawyer तभी बनोगे, आप अगर ये प्रूफ करोगे कि मेरा जो client है, और बिल्कुल सही है तो ये आपका strongest opinion बनेगा, because कहेगा कि क्रितिका खुद को opinion था, और मैंने कोई false statement बोली नहीं, ये कोई fact false बोला ही नहीं है ये उसने बोला कि ऐसे प्यानो नहीं बनते, it's got fine towards really cheap at Rs. 50,000 कहीं बार हम भी क्रितिका को चलाना आता होता तो वो देखके बता सकती थी कि हमा इसकी fine tone नहीं है तो मुझे कोई और देखना चाहिए, आपको जब किसी चीज़ की knowledge होती है, कपड़े लिने जाते हो कुछ भी, आप केते हैं, नहीं, इसकी quality इच्छी नहीं है, हम दूसरी चीज़ लेगते हैं ओके, so here D is exactly the right option where you can save हमाईशू with the strongest argument, okay so here D is your right option let us see, yes, D is your right option now हम चलते हैं, next question पे, the doctrine of privity mandates that only a party to contract can claim upon it, अब आपको पता है, privity of contract क्या होता है privity of consideration जो है इंडिया में, वहां third party can sue, otherwise third party को माना जाता है, stranger to the contract और privity of contract में आइजर इंडिया और इंग्लैंड दोनों जगा पे privity of contract में third party जो है, वो sue नहीं कर सकती इसके कुछ exceptions हैं जो हमने पड़े थे, beneficiary है, कोई beneficial के कुछ benefit के लिए कुछ contract बना हुआ है, नंता third person can sue, कोई आपके marriage या फेकोई family arrangement में कुछ ऐसा बोला गया है जिसके लिए बोला गया है that person can sue, इसका हमने बहुत सारे जब ये पढ़ा थे, examples करे थे, कि एक father है, property divide कर देता है, बर टीनों को बोल देता है, कि आपको इतनी इतने amount अपनी sister को pay करना है ठीक है, तो इसे कुछ family अपनी arrangement में करा है, अगर वो ना पे करे, then that sister can sue okay, third होता है, जब आपको knowledge होती है, या there is a promise, और जब आपका doctrine of stopple वहां पे लग जाता है ठीक है, कि promise हुआ था, third party को पता है, कि मेरे लिए ये promise हुआ था, वो फुल्फिल नहीं हो रहा है at that case, third party can sue okay, जी, तो ये इसके कुछ exceptions है, otherwise, privity of contract, यही कहता है आपका, कि third party can sue, okay तो यहाँ पे कहलिगा है, mandate that only a party to the contract only the parties to contract can sue okay, जी, अब चलते हैं इसके facts पे, P started the business of manufacturing table lamps which he sold to distributor Q, who in turn sold the lamps to a store owner, R, अब इन मेरे खो P, Q, R में ऐसे contract जा रहा है, P का Q के साथ है Q का R के साथ है okay, जी, now, who in turn sold the lamps to a store owner, R in the city, P entered into an agreement with Q which mandated that Q can only sell the lamps to store owners at a minimum retail price of rupees 50, okay failing which Q would have to pay rupees 5 for each lamp, okay sold below rupees 50, अगर P और Q के बीच में आपस में ये contract है, कि जी, Q सिरफ आगे owners को sell कर सकता है 50 rupees का, अगर उसे वो कम देगा तो Q को जो है 5 rupees each देने पडेंगे ठीक है, अगर वो 50 से कम sell करेगा, Q entered into an identical contract with R अब Q और R आपस में contract बना रहे हैं, क्या कह रहे हैं ये, mandating that R can only sell the lambs to customers for rupees 50, failing which R would have to pay Q rupees 5 for each lambs sold below rupees 50 R sold a lambs to customer for rupees 40 and P seeks to claim against R अब देखिए, अब Q की R के बीच में हुई थी, अब R ने क्या करा, lambs 50 के बजाए 40 का दे दिया अब क्या कर रहे है, P R को सू कर रहे हैं, contract तो Q और R का बना है, P और R का तो नहीं बना न, तो that is why here, P जो हो, libel नहीं होंगे R को सू करने के लिए, इसमें जो है आपका case लगता है, हमने पढ़ा हुआ है, ये case आपका dunlop tires वाला जो हमने पढ़ा था you remember all, dunlop pneumatic tire tire co limited versus selfridge and co limited ठीक है, ये tire company थी आगे, उन्होंने ऐसे ही बोला हुआ था, तभी हम आपको cases कराते हैं, देखो, asses आपके एक्जाम में आए रख है, वो ही case के facts आ रखे हैं, आपके एक्जाम में प्रिविटी आपकोंट्रेक्ट का ये case है, बहुत ही famous case है, और आपके फॉरण का है, twiddles versus atteckinson, ठीक है, और इसका ये था, okay, to low tires वाला कि इंडिया में भी प्रिविटी आफ कंट्रेक्ट है, वो मितलब stranger counts, ये वो कहता है, जो प्रिविटी आफ कंट्रेक्ट क्या कहता है, only a party to the contract can claim about it, okay, जी, तो ये आपका, as such ये ही आपका लग गया, यहाँ पे वो ही same facts है, case करा हो न, अगर आपने इच्छे से ध्यान से class लगाई हो, तो आप इसको ऐसे solve कर दोगे, कि आपको पता है, इसमें, वो वो ही case की बात, same facts पे बात हो रही है, तो ये आपका question है, अब हम चलते हैं इसके options के उपर, P will not, अब देखिए, again, P का क्यों के साथ contract था, आगे क्यों वने R के साथ कर रहा है, अब P जी कर रहे हैं, R को सू, P will not be successful since there is no privity of contract between P and R, absolutely, only those parties can contract who are the party to the contract, यहाँ पे P और R में कोई contract नहीं हुआ है, P and Q में हुआ है, Q सू कर सकता है R को, but P सू नहीं कर सकता R को, okay, P will not be successful since R is free to sell the products, देखिए, यह भी sell the products at the price of their choosing, यह क्यों appropriate नहीं है, बिकास हम privity of contract की बात कर रहे हैं, P will not be successful since Q has not been made a party to the proceedings, यह भी right option नहीं है appropriate, हमने क्या देखना है कि there is no privity of contract, अगर P, Q, R ने आपस में मिल गई यह contract करा होता, तब P must have been successful against R, okay, P will not be successful since there is no privity of contract between P and Q, ऐसा कुछ भी नहीं है, P and Q में तो contract हुआ है, तो P will not be successful, यहाँ पे no word नहीं होना चाहिए था, okay, So, P will not be successful since there is no privity of contract between P and R, okay, P and Q नहीं हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे, P and R में कोई contract नहीं था, okay, Here A is your right option, now let us see the last question for today, अब इसका principle रेखे हैं, फ्रॉड की बात कर रहे हैं, Include the suggestion as a fact of which is not true by one who does not believe it to be true or the active concealment of a fact by one having knowledge or belief of the fact with intent to deceive another party or her agent to enter into the contract, तो यहाँ बेसिकली फ्रॉड की बात कर रहे हैं, यहाँ बेसिकली फ्रॉड की बात कर रहे हैं, यहाँ पेक्स परते हैं, Wind On Limited is a leading manufacturer of wind turbines to harness wind energy to produce electricity. It is based out of Nagaland in India and has been manufacturing wind turbines since the early 1990s. With national and international fame, Zee Infrastructure Limited is a leading infrastructure firm with a proven track record in building energy installations in highways across India. Zee Infrastructure wanted to expand its portfolio and operate a wind energy park to supply clean electricity. representatives from Wind On and Zee Infrastructure carrier extensive negotiation advised by leading law firms and commercial advisory firms on both sides for the latter to establish Wind On Park in Odisha. Okay, Zee Infrastructure wanted Wind On to guarantee that the turbines will generate 54 lakhs kilowatt of energy per turbine annually. Wind On's stated position was that generation of energy is dependent upon the availability of wind and they could not guarantee it. However, they provided an estimate in the contract for supply of turbines that turbines will be able to generate around 50 lakhs kilowatt per turbine annually. The turbines were supplied by Wind On and operated by Zee Infrastructure in Odisha for over two years. During this period, the infrastructure found that the average energy generation of each turbine came to around 35 lakhs kilowatt annually only. You know, they claimed Kariti 50, I instead of 35. They were frustrated as the actual generation of each turbine was significantly lower than generation estimated power by Wind On. They reached out to Lal and Co., a leading dispute resolution law firm, to understand if they could initiate a reaction against Wind On for fraudulently representing the generation estimate of each turbine. So, you are a lawyer at Lal and Co. And you were asked if Wind On had committed fraud by providing an inflated energy generation estimate or not. Dekhye jee. अब अब आप आप इसको दुबारा समझे, वह उन्होंने पहले से गरंटी मांगी, उन्होंने का देखो हम कोई गरंटी नहीं दे सकते हैं, हम कुछ एस्टिमेड बता सकते हैं. तो यहाँ पे भी around 50 lakhs कि उन्होंने बात करीचे. Around 50 lakhs. अब प्रिंसिपल क्या कह रहा है, fraud includes a suggestion as a fact of which is not true. अब देखें, fraud में क्या होता है, कोई ऐसी अब suggestion देदो जो बिल्कुल true ना हो. ठीक है, by one does not believe it to be true or the active concealment of a fact by one having knowledge of belief of the fact with the intent to deceive another party. अब देखें, fraud करने के लिए, उनकी intention भी होनी चाहिए कि वो दूसरी party के साथ fraud कर रहे हैं. उनको deceive कर रहे हैं, यहाँ तो उन्होंने कोई deceive नहीं कर रहा है, उन्होंने अपना just estimate बता दिया. अगर उनको exactly पता होता कि वो कितने हैं, जैसे यहाँ पे देखें, वहाँ जहाँ पे उनकी सचाहिपता चलती है, 54 lakhs का बोला उन्होंने नहीं, हम guarantee नहीं कर सकते, around 50 हो सकता है. तो यहाँ में आपका fraud के लिए यह point होना बहुत जुरूरी होता है, जब मैंने आपको fraud करवाया था, उसमें बताया था, there should be the malice intention. misrepresentation में यह ज़रूरी नहीं होती, fraud में it is very much necessary that you have that intention to deceive the other party, to claim paul sings, जब आपको सच्चाही पता हो, इनको यहाँ पे सच्चाही पता ही नहीं था, उन्होंने just rough estimate बताया, अगर इनको सच्चाही पता होती, और फिर वह गलत quote करते, अगर यहाँ पे कहीं ऐसे निखा होता, त सब हम कह देते, fraud हुआ है, okay जी, now, you are a liar and a lawyer and you were asked if windon had committed fraud by providing an inflated energy generation estimate, तो आपको क्या पताना है, yes, as windon was an expert in the wind turbine business and the interest relied on its expertise as a new entrant in the field, अब देखिये, windon to expert है, but उनको estimations का नहीं पता था, तो that is why we will stop this option, okay, अब हम चलते हैं, next में, no, as windon clearly specified the energy generation figure was merely an estimate and it could not provide a guarantee, this is absolutely right answer, यही आपके passage में point लिखा हुआ, okay, yes, as windon should have predicted a figure that was closer to the actual figure of 35 lakhs kilowatt, यह बिलकु जलत है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं, yes, windon should not have provided an estimate, at all, यहीं बिलकुल, यहीं पॉइंस सभी आपके passage में भी लिखी हुई है, यह बात, उनने just merely an estimate बताया था, उन्होंने यहीं बोला था, उनको गरंटी नहीं देते, तो इनकी कोई intention नहीं थी, उनके साथ फ्रॉड करने थी, कि यहां कोई points चुपाने के लिए, so here B is your correct option, okay, let us see the answer, B is your correct option, okay, students, तो आज हमने 10 questions करें हैं, आपके NLU exam की, जो आपके recent 2021 में आये हैं, so I hope आपको यह अच्छी समझ लग गए होंगे कि क्या, अगर आपके पास principle आता है, तो उसमें क्या समझना है, facts आते हैं, उसमें क्या चीज़ समझना है, ठीके जी, that's all in today's lecture, thank you so very much.